थोड़ा सा मैं हो गया था बिजी, इसलिए मैं वीडियो नहीं कर पाया अपलोड एक हफ्ते से, और अब आपको वीडियो मिलती रहेगी रेगुलर बेसिस पे, जैसे आपको पहले मिलती थी एक एक वीडियो डेली बेसिस पे, तो अब वही आपको मिलेगा। तो आज मैं आपके साथ बात करूंगा Redmi Note 5 Pro और Nokia X6 के बारे में, क्या दोनों में खास मेजर डिफरेंस है उसके बारे में आज हम बात करेंगे। और मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा फ़ोन आप ले सकते हैं, किस चीज़ में कौन सा अच्छा हो सकता है, या आप मेरे को खुद बता सकते हैं कमेंट करके कि आपको कौन सा फ़ोन इस वीडियो में comparison के बाद लगता है अच्छा। शुरू से लेके आखिर तक इस वीडियो को जरूर देखेगा। सो हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शिवांकर, आप देख रहे हैं shiva hindi tech. तो बिना समय को गवाए हुए आज वीडियो को चलिए शुरू करते हैं। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए वीडियोज़ लाता रहता हूँ। So without wasting time let's get started. तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं डिस्प्ले की। तो जो Redmi Note 5 Pro है उसमें मिलती है आपको 5.9 इंच की डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाती है, जो एक फुल HD display आपको देखने को मिलेगी। बात कर लेते हैं Nokia X6 की, उसमें जो आपको डिस्प्ले देखने को मिलेगी वो मिलेगी आपको 5.8 इंच की, जो फुल HD plus की आपको देखने को मिल जाएगी। उसके बाद बात कर लेते हैं इसके कैमरे की। तो जो Redmi Note 5 Pro है उसमें आपको मिलता है कैमरा 12+5 मेगापिक्सल का, बैक में आपको कैमरा देखने को मिल जाता है। और अगर मैं बात करता हूँ Nokia X6 की, उसमें मिलता है आपको 16+5 मेगापिक्सल का बैक में कैमरा देखने को मिल जाता है। दोनों में आपको LED flash देखने को मिल जाता है। बात कर लेते हैं फ्रंट की। तो फ्रंट की अगर मैं बात करूँ, जो Redmi Note 5 Pro है उसमें आपको मिलता है 20 मेगापिक्सल का कैमरा, जबकि आपको Nokia X6 में मिलता है 16 मेगापिक्सल का कैमरा। यार अगर मैं कैमरे की बात करूँ, कैमरे में एग्जैक्ट तो आपको ये नहीं बता सकता है कौन सा फ़ोन ज़्यादा बेटर होगा, क्योंकि जब तक फ़ोन हमारे हाथ में नहीं आता या मेरे को कुछ उसके पिक्चर के सैंपल्स नहीं मिल जाते तब तक एग्जैक्ट मैं कुछ आपको ये बता नहीं सकता कि कौन से का कैमरा ज़्यादा बेटर होने वाला है। क्योंकि यार आपको जैसे पता होगा नोकिया की हिस्ट्री में देखेंगे तो नोकिया काफ़ी अच्छे कैमरे के लिए फेमस है। नोकिया के जो फ़ोन होते हैं उसके कैमरे की क्वालिटी काफ़ी अच्छी आपको देखने को मिलती है, क्योंकि वो कार्ल ज़ाइस के लेंस यूज़ करते हैं। उसके बाद बात कर लेते हैं नेक्स्ट चीज़ की। नेक्स्ट चीज़ आती है बैटरी। तो जो नोकिया है उसमें आपको मिलती है 3060 mAh की बैटरी, जबकि Redmi Note 5 Pro में आपको 4000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है। और अगर मैं चार्जिंग टाइप की बात करूँ, जो Redmi Note 5 Pro है उसमें आपको मिलता है माइक्रो USB charging port, जबकि आपको Nokia X6 में मिल जाता है USB type port आपको देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट चीज़ आती है इसकी स्टोरेजेस की। तो जो Redmi का Note का बेसिक वर्जन, Note 5 Pro का बेसिक वर्जन है वो है 4GB plus 64 GB, और जो नेक्स्ट वर्जन है वो है 6GB plus 64 GB। लेकिन अगर मैं Nokia X6 की बात करूँ तो जो उसका बेस वेरिएंट है वो है 4GB 32 GB, दूसरा है 4GB 64 GB और है इसका 6GB 64 GB। अब सिंपल सी बात ये आती है कि यार प्राइसिंग पूरी डिपेंड करती है कि कौन से फ़ोन की प्राइसिंग क्या रखी जाएगी इसमें, यानी कि Nokia X में प्राइसिंग क्या रखी जाती है इंडिया में। अगर वो होता है चाइना में लॉन्च हुआ था उसी प्राइस सेगमेंट के करीब करीब में लॉन्च होता है, तो ये काफ़ी हद तक बहुत अच्छी टक्कर देने वाला है इंडिया मार्केट में Redmi Note 5 Pro को। तो आप मेरे को नीचे कमेंट्स करके जरूर बताइएगा कि आपको क्या लगता है कि आपको ये फ़ोन बेटर होगा या नहीं होगा, Nokia X6 better होगा Redmi Note 5 Pro से या नहीं होगा, क्या कुछ आपको लगता है इसमें बेस्ट, मेरे को नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा।
तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोग को आई होगी वीडियो पसंद। अगर आई है वीडियो पसंद तो कर दीजिए वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब, घंटी बटन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।